हेलो दोस्तों, स्वागत है BHAKAT COMMUNICATION के एक और नए वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं R R B means railway recruitment board की ओर से A L P means assistant loco pilot के जो है भर्तियां चल रहे हैं, ऑनलाइन आवेदन चल रहे हैं। तो जब आप ऑनलाइन फॉर्म भर रहे होंगे तो दोस्तों आपको फ़ोटो और signature यहाँ पे अपलोड करने हो रहे हैं। तो आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि आप जो है फ़ोटो और signature को किस प्रकार जो है अपलोड कर पाएंगे, इसका क्या इंस्ट्रक्शन है, एवरीथिंग इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे। देखिए, जैसे हम लोग फोटो और signature वाले ऑप्शन पे आ जाएंगे ना दोस्तों, तो आप लोगों का कुछ इस प्रकार का जो है इंटरफेस दिखेगा। तो इसमें देखिए आप यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जितने भी लिखा हुआ है ना दोस्तों, ये फोटो का है, और आप देख सकते हैं ये जितना भी लिखा हुआ है ये signature का है। तो देखिए हम लोग इसको पढ़ेंगे और इसके अकॉर्डिंग रिसाइज करेंगे और इसके अकॉर्डिंग जो भी इंस्ट्रक्शन दिया गया है उसके अकॉर्डिंग अपना फोटो को बनाएंगे और अपलोड करके आप लोगों को जो है लाइव दिखाने वाले हैं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहला लाइन आप लोगों का क्या बोला है कि आप लोगों का जो फोटो होना चाहिए वो कलर होना चाहिए और आप लोगों का जो फोटो का बैकग्राउंड होना चाहिए ना दोस्तों वो वाइट होना चाहिए। इसके बाद आपको बताया जा रहा है नीचे आपको इतना गुना इतना होना चाहिए, मीन्स आपको पैंतीस एम एम गुना पैंतालीस एम एम आपका फोटो का साइज होना चाहिए। और या फिर दोस्तों आप लोग अगर पिक्सल में करेंगे तो तीन सौ बीस गुना दो सौ चालीस होना चाहिए। और आप लोगों का जो फॉर्मेट होना चाहिए जे पी जी में होना चाहिए और आप लोगों का जो साइज होना चाहिए तीस के बी से लेकर सत्तर के बी तक होना चाहिए। और ये सब दोस्तों आप लोगों को बताया गया है कि आप लोगों का जो फोटो होना चाहिए वो स्ट्रेट होना चाहिए। आप यहाँ पे भी क्लिक करेंगे ना तो आपको पता चल जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं इस प्रकार का फोटो नहीं चलेगा। नीचे जो है ना दोस्तों, नीचे जो राइट दिया हुआ है इसी प्रकार का फोटो चलेगा। आप देख सकते हैं आप ग्लास पहने होंगे तो ही नहीं चलेगा, आप इसमें अगर कैप पहने होंगे तो नहीं चलेगा, एक तरफ अगर आप लोगों का छाया है तो नहीं चलेगा, है ना। तो मतलब जितने भी सेल्फी वगैरह होते हैं वो यहाँ पे नहीं चलने वाले हैं। तो मेरे पास एक फ़ोटो है दोस्तों, तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग को तो वाइट बैकग्राउंड करना होगा। तो वाइट बैकग्राउंड करने के लिए दोस्तों हम लोग इस वेबसाइट पे आएंगे, रिमूव बीजी। यहाँ पे दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, उस फोटो को अपलोड करेंगे जिसको हम लोग को वाइट करना है, ठीक ना दोस्तों। तो देखिए मैं यहाँ पे अपलोड कर दिया हूँ। तो मैं यहाँ पे आप लोगों को सब कुछ बताने वाला हूँ, मीन्स वाइट बैकग्राउंड करके भी मैं आप लोगों को बताऊँगा, सब कुछ मैं आप लोगों को बताऊँगा। ऐड बैकग्राउंड पे क्लिक करेंगे दोस्तों, इसमें आप लोगों को देख सकते हैं बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे। इसमें जो दोस्तों कलर का ऑप्शन है ना, कलर पे आएंगे, इसके बाद वाइट पे क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आप इसको डाउनलोड कर लेंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों आपका जो फोटो है ना वो वाइट हो चुका है। अभी दोस्तों हम लोग को इसको रिसाइज करना पड़ेगा। रिसाइज करने के लिए दोस्तों हम लोग इस वाली वेबसाइट पे आएंगे, जिसका भी लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, या फिर दोस्तों आप लोग गूगल में इमेज रिसाइजर लिखेंगे तो आप लोग इस वाली वेबसाइट पर आ जाएंगे। आने के बाद दोस्तों आप लोग क्या करेंगे, सबसे पहला स्टेप आपको जो है ना सिलेक्ट इमेज करना होगा और उस इमेज को लेना होगा जिसको आप जो है रिसाइज करना चाहते हैं, यानी वाइट बैकग्राउंड वाला, ठीक है। देख सकते हैं आपका फोटो यहाँ पे अपलोड हो चुका है। तो अभी दोस्तों आपको लेफ्ट साइड में जितने भी वर्क है ना आपको इसको ही करना पड़ेगा। देखिए इसमें आप लोगों को सबसे पहला ऑप्शन क्या दिखाई रहा है, बाय डायमेंशन, तो आपको इस पर ही क्लिक करने कर दे रहना होगा, उसको आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं होगी। देखिए आपको ये जो विड्थ और हाइट है ना दोस्तों, इसमें पी एक्स लिखा हुआ है, तो इस पर आप लोग मिलीमीटर कीजिएगा, यानी मीन्स एम एम कीजिएगा। इसके बाद नीचे आ जाएगा ना दोस्तों, ये जो लॉक है ना, लॉक एक्सपेक्ट रेशियो, तो इसको आप लोग अनचेक कर दीजिएगा, ठीक है। इसके बाद आप लोग फिर फिर से ऊपर आ जाएगा और इसमें विड्थ और हाइट आप लोगों को देना होगा। तो मैं वेबसाइट पे जाऊंगा और इसमें लिखा गया है पैंतीस गुना पैंतालीस, तो मैं यहाँ पे पैंतीस गुना पैंतालीस लिख देता हूँ। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं डी पी आई तीन सौ है, इसको आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, है ना। इसके बाद नीचे आ जाएंगे ना दोस्तों, तो आपको इसमें एक्सपोर्ट सेटिंग में आप लोग यहाँ एक्सपोर्ट सेटिंग है ये वाला, तो इसमें आप लोग ओरिजिनल में जे पी जी क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आप लोगों को एक साइज़ देना होगा। तो यहाँ पे दोस्तों साइज़ क्या मांगे गया है, तीन सौ के बी से सत्तर के बी मांगे गया है ना। तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, तीन सौ के बी से सत्तर के बी के अंदर कोई सा भी नंबर एक डाल देंगे। मान लीजिए मैं पचास के बी डालता हूँ, तो पचास के बी करने के बाद दोस्तों हम लोग रिसाइज इमेज पे क्लिक करेंगे। तो जैसे दोस्तों आप लोग रिसाइज इमेज पे क्लिक करेंगे ना, ये प्रोसेसिंग होना स्टार्ट हो जाएगा और डाउनलोड भी आप लोगों का ऑप्शन दे दिया जाएगा। तो देख सकते हैं आप लोगों को डाउनलोड हो गया है। फिर आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे, मतलब आप ये जो जितने भी प्रोसेस है ना दोस्तों आप मोबाइल में भी कर पाएंगे। तो देखिए मैं आ, फ़ोटो भी मेरा जो है रिसाइज हो चुका है, तो ये फ़ोटो रिसाइज हो गया है। अभी हम लोग देखते हैं वेबसाइट में जो है ये अपलोड लेगा कि नहीं लेगा। तो मैं इसको देख लेता हूँ लेगा कि नहीं लेगा। देख सकते हैं दोस्तों ये जितने भी प्रोसेस है दोस्तों ये ले लिया गया। तो इसको हम लोग थोड़ा बहुत जूम वगैरह कर लेंगे, अपने अकॉर्डिंग इसको सेट कर लेंगे, माइनस प्लस आप यहाँ से कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों राइट चिन्ह कर देंगे तो आप लोगों का फोटो जो है अपलोड हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों सिग्नेचर की बारी। सिग्नेचर क्या है दोस्तों, आपको सिग्नेचर ब्लैक पेन या फिर ब्लू पेन से आपको करना होगा, वो भी white box means white paper आपका होना चाहिए, समझ रहे हैं ना दोस्तों। व्हाइट पेपर में आप लोगों को सिग्नेचर होना चाहिए। और इसका दोस्तों डायमेंशन देखिए रखा गया है पचास एम एम टू बीस एम एम। तो हम लोग इस वाले ही वेबसाइट पर आएंगे और इसमें ही सारा कुछ प्रोसेस करके आप लोगों को जो है दिखाने वाला है। तो इसमें फिर से दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, सिग्नेचर को अभी ले लेंगे। सिग्नेचर को लेने के बाद दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, इसमें दोस्तों आप लोगों का इसमें एम एम करना होगा। एम एम करने के बाद दोस्तों विड्थ और हाइट आप लोगों को कितना मांगा गया है वेबसाइट में आप देख सकते हैं पचास गुना बीस, तो पचास गुना बीस हम लोग यहाँ पे लिख देते हैं। इसके बाद दोस्तों तीन सौ डी पी आई ही रहेगा, इसको हम लोग अनचेक कर देना होगा। इसके बाद नीचे आ जाएंगे ना दोस्तों, इसमें आप लोगों को ए, कितना साइज मांगा गया है बताइए ना हमको, पचास से लेके बीस, सॉरी तीस से तीस के बी से लेके सत्तर के बी के अंदर, तो इसमें भी मैं पचास ही लिख देता हूँ। और इसमें दोस्तों सेव एज जो एक्सपोर्ट सेटिंग है इसमें जे पी जी कर देता हूँ। इसके बाद रिसाइज इमेज पे क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद दोस्तों आप लोगों का जो है इमेज है ना वो हो जाएगा, डाउनलोड कर लीजिए। इसके बाद आप लोग अपना जो है सिग्नेचर को देख सकते हैं। देख सकते हैं दोस्तों सिग्नेचर भी आ चुका है। तो अभी हम लोग इसको अपलोड करेंगे, कैसे अपलोड करेंगे देख सकते हैं दोस्तों आप लोगों का रिसाइज का भी ऑप्शन दे दिया है, प्लस थोड़ा कर लीजिए या फिर माइनस थोड़ा कर लीजिए, आप अपने अकॉर्डिंग उसको बैठा लीजिए। इसके बाद सही चिन्ह कर दीजिए। देखिए फोटो भी हो चुका है और signature भी हो चुका है। तो अभी दोस्तों अपलोड एंड सेव का जो ऑप्शन है ना दोस्तों, इस पर ही आप लोगों को क्लिक करना होगा। जैसे अपलोड एंड सेव पे क्लिक करेंगे तो आप लोगों का जो है दोस्तों फोटो और signature सक्सेसफुली अपलोड हो जाएगा। तो इस वीडियो में आप लोग जानेंगे दोस्तों रेलवे में जो भर्ती आई हुई है ए एल पी एन मतलब ए एल पी की जो भर्ती आई हुई है उसमें फोटो और signature को किस प्रकार रिसाइज करेंगे, स्टेप बाय स्टेप मैंने ऑल प्रोसेस के ऊपर इस वीडियो में बात किया हूं। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो लाइक कीजिए दोस्तों को शेयर कीजिए और चैनल पर नहीं होंगे ना दोस्तों तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।